प्यारे बच्चों, सलाम अलैकुम। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हसद इस तरह से हमारी नेकियों को खा जाती है जैसे आग लकड़ी को। लेकिन क्या होती है हसद? हम बहुत बार सुनते हैं वो हमसे हसद करते हैं या उनको हमसे बड़ी हसद है, लेकिन ये हसद एक्चुअली है क्या और कब से ये शुरू हो जाती है और इसको किस तरह से रोकना है, वो सब हम आपको आज की इस इंटरेस्टिंग स्टोरी में बताएंगे। लेकिन उससे पहले हमारे साथ जो बच्चे यहाँ मौजूद हैं, आइए उनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम किड्स।
वालेकुम अस्सलाम।
किड्स, आप मुझे अपना नाम बताइए और आप बड़े होके क्या बनना चाहते हैं, आपका लाइफ में गोल या एम्बिशन क्या है वो बताइए, ठीक है? चलिए आपसे स्टार्ट करते हैं।
मेरा नाम ज़ैनब है।
जी ज़ैनब,
और मैं बड़े होके
क्या बनना चाहती हैं आप, क्या गोल है आपका?
Baker.
Baker, oh wow, very good. आप अपने केक्स मुझे भेजिएगा Zainab, okay? I will wait for it. और अभी से सीखना शुरू कर दीजिए। वेरी नाइस, सब आजकल बेकिंग कर रहे हैं, राइट? आप बताइए। जी।
मेरा नाम सैयद मेहदी रज़ा, मैं बड़े होके डॉक्टर बनना चाहता हूँ।
डॉक्टर, इंशाअल्लाह। जी।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अयान है और मैं बड़े होके सीए बनना चाहूँगा।
जी। क्या बनना चाहते हैं आप?
सीए।
सीए। बहुत पढ़ना पड़ता है यार, ठीक है, बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ता है, बट इट्स ओके। चलिए, आपका गोल है, इंशाअल्लाह अल्लाह आपको कामयाब करे। जी।
मेरा नाम सैयद मोहम्मद अब्बास है और मैं बड़े होकर बिजनेसमैन बनना चाहता हूँ।
बिजनेसमैन, वेरी गुड, माशाअल्लाह, बहुत अच्छी बात है। हम सबको बिज़नेस करना चाहिए क्योंकि अल्लाह ने बिज़नेस में यानी तिजारत में रिज़्क़ के नौ हिस्से रखे हैं। जी।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सैयद शब्बीर अहमद।
वालेकुम अस्सलाम। जी।
मैं बड़े होकर फुटबॉलर बनना चाहता हूँ।
फुटबॉलर, ओके। आपका कौन है फेवरेट फुटबॉलर, कौन है आपका?
क्रिस्टियानो रोनाल्डो।
आप अपने इस गोल में कामयाब हों और बहुत सारे गोल करें फुटबॉल के। जी।
मेरा नाम है रिदा, मैं बड़े होके बनना चाहती हूँ makeup artist.
Makeup artist, very good Rida, इंशाल्लाह आप ज़रूर बनिए, बहुत अच्छी बात है, लड़कियों का कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। जी, आप बताइए।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सारा ज़हरा खान और मैं बड़े होके बनना चाहती हूँ डॉक्टर।
वालेकुम अस्सलाम। जी सारा, इंशाल्लाह। कौन सी डॉक्टर बनना चाहती हैं आप, क्या स्पेशलिटी करना चाहती हैं आप? बच्चों की डॉक्टर, बड़ों की डॉक्टर, ब्रेन डॉक्टर?
सारी डॉक्टर।
सारी डॉक्टर, ओके, माशाल्लाह। यानी आप एक फिजिशियन बनेंगी जो हर चीज़ देखकर बता लेते हैं, फिर उसके आगे फिर स्पेशलिटी होती है। But anyway, all the best to you kids कि आपने जो जो सोचा है अपने प्रोफेशन के बारे में, अपने गोल के बारे में, अल्लाह आप सबको कामयाब करे और आप अपने अपने फील्ड में बेस्ट करें, ठीक है? तो हम शुरू करते हैं आज के हमारे टॉपिक से। जैसे हमने हदीस ली थी हसद से। हसद क्या होती है किड्स? हसद है ना, जलन को कहते हैं। आम आम जो you know layman terms हम इस्तेमाल करते हैं, हम जलन को कहते हैं कि हमको और जलन ऐसी नहीं होती है, पता है कि आ, शब्बीर के पास ये क्यों है, अयान के पास क्यों नहीं है, या फिर ज़ैनब के पास क्यों है, सारा के पास, ऐसी नहीं होती है। जो हसद होती है ना, ये एक लेवल बढ़ के होती है। मतलब अगर अल्लाह दे भी देना हमें तो हमको जब तक सुकून नहीं मिलता जब तक उसकी चीज़ बर्बाद ना हो जाए। एक हासिद क्या होता है, वो ये नहीं चाहता कि उसके पास जो नेमत है ना वो मुझे मिल जाए, वो ये चाहता है कि भले मुझे मिले या ना मिले, उसकी तबाह हो जाए, उसको नहीं मिले ये चीज़। और ये अपने आप में बहुत बुरी चीज़ है, क्योंकि फिर हम क्या करते हैं, इससे हम किसी का अच्छा नहीं चाहते हैं, हम उसका बुरा चाहते हैं। और फिर अल्लाह हमको कितना भी नवाज दे, हम अनहैप्पी रहते हैं। क्यों? बिकॉज़ उसके साथ क्यों अच्छा हो रहा है, उसके साथ अच्छा नहीं होना चाहिए। तो ये है हसद। अब इसके हम आपको you know इसके बारे में हम आपको एक स्टोरी सुनाते हैं जो आपको बताएगा कि कितनी बुरी चीज़ है हसद। और जैसे हम सब जानते हैं, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हसद का घर खाली होता है, या फिर जो किसी और के लिए you know खड्डा खोदता है वो उसमें खुद ही गिर जाता है। तो ये एक बादशाह का वाक़या है। ये बादशाह, आप लोग ध्यान से सुनिए, हम क्वेश्चन करेंगे आप लोगों से, ठीक है। तो जो ये बादशाह था, इसका एक वज़ीर हुआ करता था और वो अपने वज़ीर से बहुत क्लोज़ था और वो सारी बातें शेयर करता था और दोनों की बहुत अच्छी रैपो थी। लेकिन you know आपको बात आपको पता है बादशाहों के मिनिस्टर्स बदलते रहते हैं। बादशाह जो होता है वो अपने तख्त पे बैठा होता है, जैसे आप लोग बैठे हैं वैसे बादशाह के मिनिस्टर्स उसके पास बैठते हैं, ठीक है। और उसके मिनिस्टर्स चेंज होते रहते हैं, कभी कोई दूसरे मुल्क से आ जाता है, फिर वो भी उनके मिनिस्टर्स में शामिल हो जाता है। तो वैसे ही इस बादशाह के पास एक अरबी आ गया और वो अरबी इस बादशाह के मिनिस्टर्स में शामिल हो गया। लेकिन ऐसा होता है ना, कभी कभी हम इंस्टेंटली कनेक्ट कर जाते हैं किसी से, लाइक हम मिलते हैं एंड वी इंस्टेंटली कनेक्ट, कि हमारी उससे बहुत अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है, हमारी दोस्ती हो जाती है। तो अब ये बादशाह और इस मिनिस्टर की बहुत अच्छी एक क्लोज बॉन्डिंग हो गई और ये बादशाह से बहुत जल्दी क्लोज हो गया। जो बादशाह का वज़ीर था ना, इसको जलन हो गई, इसको हसद पैदा हो गई कि बादशाह इसको ज़्यादा अटेंशन दे रहा है, मैं बादशाह का वज़ीर हूँ और बादशाह मुझे उतना अटेंशन नहीं दे रहा है। तो इसने सोचा अब मैं इस जो ये जो अरबी है इसका काम कैसे ख़राब करूँ। तो इसने क्या किया, इसने इस अरबी को अपने घर पे दावत में बुलाया। अच्छा, ये चीज़ एक ज़रूर होती है हासिदों में, they are very nice to us, हमको पता नहीं चलने देते हैं कि वो हमें हेट करते हैं। उसने अपने दावत में बुलाया और दावत में उसने सारा ऐसा खाना रखा जिसमें बहुत ज़्यादा लहसुन, गार्लिक होता है, वो पाया जाता है। और मतलब है ना, आप सब जानते होंगे आपके घर में जब मम्मी भी छीलती है तो लहसुन में ना एक अजीब सी स्मेल होती है जो ना छीलने के बाद भी हमारे हाथों में ना रह जाती है, वो स्मेल जाती नहीं है जल्दी।
और ऐसा उसने खाना खिलाया कि जिसमें बहुत ज़्यादा स्मेल हो। और उसने इस अरबी से क्या कहा, अब तुमने ये लहसुन खाया है, तुम बादशाह के सामने नहीं जाना, बादशाह को बिल्कुल भी लहसुन की जो स्मेल है वो पसंद नहीं, और अगर जाना ना तो मुंह पे हाथ रख लेना। तो इसने कहा ठीक है। फिर ये गया बादशाह के पास, कहने लगा बादशाह सलामत, आप उसको इतना पसंद करते हैं, आप उसको उस अरबी को इतना ज़्यादा क्लोज़ रखे हुए हैं आपसे, आपको पता है वो मुझसे कह रहा था कि बादशाह के पास से बू आती है और बादशाह से मैं बात नहीं कर सकता क्योंकि बादशाह के पास से गंदी स्मेल आती है। और तभी ये अरबी जो है तो महल में दाखिल हुआ बादशाह के। अब जैसे ही दाखिल हुआ इसको याद आया कि मैंने तो लहसुन वाला खाना खाया है। ये दाखिल होते ही इसने हाथ रख लिया मुंह पे कि मैं बादशाह से कुछ बोलूँ तो बादशाह को मेरे मुंह की स्मेल ना जाए। बादशाह ने ये देखा कि मेरे वज़ीर की बात सच है, इसको मुझसे बू आ रही है, ये हाथ से अपना मुंह कवर कर रहा है। बादशाह को बहुत गुस्सा आ गया। आपको पता है उस ज़माने के बादशाह कैसे होते थे, वो लोग फ़ौरन किसी का भी जो है तो कत्ल का पैमाना लिख देते थे कि भाई इनको कत्ल कर दो, इनको कैद कर दो। जैसे किसी की कोई बात बुरी लग गई, इनको दस साल के लिए कैद कर दो, इसकी बात बुरी लग गई, उसको जो है तो कत्ल कर दो। उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। अब जो बादशाह ने देखा, बादशाह की ईगो हर्ट हो गई कि ये जो है तो इन लोगों ने, इसने आ, मेरे इतनी इसकी मजाल की है हाथ से मेरे सामने अपना मुंह कवर करे। उसने एक लेटर लिखा और उसने लेटर फोल्ड करके उस अरबी को दिया और कहा मेरा जो जल्लाद है आ, मेरे महल के पीछे जाके उसे ये लेटर दे देना। ये वो लेटर लेके चल पड़ा उस जल्लाद के पास। अब क्योंकि ये एक ट्रस्टवर्दी आदमी था, इसने खोल के देखना भी ज़रूरी नहीं समझा कि इस लेटर में क्या लिखा है। लेकिन वज़ीर को हो गई जलन। वज़ीर को लगा पता नहीं बादशाह ने इसको क्या लिख के दे दिया है और पता नहीं बादशाह ने इसमें इसके लिए क्या मैसेज लिखा हो या क्या तोहफ़ा इसको दिया हो। ये फ़ौरन आ गया इसके पास और वज़ीर कहने लगा तुम्हें किसने कहा ये लेटर लेके जाने? उसने कहा मुझे बादशाह ने कहा। तो उसने कहा अच्छा किसके पास ले जाने कहा? उसने कहा मेरा जो जल्लाद है ना उसके पास जाने कहा है। तो कहा अरे तुम क्यों तकलीफ़ करते हो, मैं हूँ ना, मैं तुम्हारा लेटर पहुँचा देता हूँ। You know they try to be very sweet to us on our face, मैं हूँ, मैं तुम्हारा लेटर पहुँचाऊँगा। और ये कह के उसने लेटर उस अरबी से लिया, कहा तुम जाओ मैं पहुँचा देता हूँ। अब ये लेटर लेके पहुँचा उस जल्लाद के पास। जल्लाद ने लेटर खोला। अब क्योंकि ये बहुत पुराना वज़ीर था तो ज़ाहिर है कि जो जल्लाद है और वज़ीर है इनकी आपस में बॉन्डिंग है बहुत, इन्होंने साथ में सज़ाएँ दी होंगी लोगों की। अब जो जल्लाद ने लेटर खोला, आप जानते हैं जल्लाद कौन होता है? जल्लाद वो शख्स होता है जो बादशाह किसी को सज़ा सुनाता है ना, तो जल्लाद उसको उस सज़ा पर अमल करता है। तो ये जल्लाद ने खोला लेटर और उसमें लिखा था कि जो ये तुम्हारे पास ख़त लेकर आया है उसकी गर्दन उड़ा दो।
जल्लाद ने कहा देखो ऐसा लिखा हुआ है, बादशाह ने तुम्हारे कत्ल का पैगाम दिया है। अब जो इस वज़ीर ने देखा, ये पसीने पसीने और इसकी हालत ख़राब हो गई। इसको लगा यानी बादशाह ने उस अरबी के लिए लिखा था कि उसकी गर्दन उड़ा दो, उसका कत्ल कर दो, और अगर ये जल्लाद मुझे नहीं दिखाता और मुझे नहीं पूछता, सीधा बादशाह के कॉल पे अमल करता, तो आज उस अरबी की जगह मैं कत्ल हो जाता, क्योंकि मैं ये कर रहा हूँ। फिर इसको बहुत ज़्यादा अपनी गलती का एहसास होता है और ये बहुत पशेमान होता है। और इसे ये भी पता चलता है कि आज इसकी छोटी सी जलन, छोटी सी हसद इसकी जान की दुश्मन बन सकती थी, और अगर ये आज के दिन ये उस अरबी की जगह अपनी जान ये गवा सकता था। तो आप सोचें कि इस छोटी सी हसद ने उसको मौत के मुंह तक पहुंचा दिया था। और अक्सर हम देखते हैं you know कि हम किसी का काम ख़राब करने जाते हैं, हम किसी का बुरा करने जाते हैं, तो एट द एंड क्या होता है, हमारा ही बुरा होता है। We are the ones to suffer. तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा हसद और जलन से दूर रहना चाहिए। और कभी चलो खुदा ना खास्ता हम लोगों के दिल में ये पाई भी जाती है, तो उसका भी तरीका बताया इमाम ने कि कैसे जो है तो हसद दूर करनी है। हम लोगों को आपस में मुसाफिहा करना है। आप जानते हैं मुसाफिहा क्या होता है? नहीं, कोई मोमिन भाई मिले तो उससे हैंडशेक करना है। तो जब हम हैंडशेक करते हैं तो हमारे दिल से हसद, बुग़्ज़, कीना ये सब निकल जाता है। अब आप बताइए आप लोगों ने स्टोरी से क्या सीखा?
Don't be jealous.
Yes, don't be jealous. सबसे जो आसान मॉरल कि हम लोगों को किसी से भी जलन नहीं करनी चाहिए। एनीथिंग एल्स? जी शब्बीर।
कभी भी किसी से जलेंगे तो उसी में खड्डे में गिर जाते हैं।
बिल्कुल, जो अगर हम किसी से जलन में किसी का काम ख़राब करते हैं तो एट द एंड उसका नुकसान उस वक्त भले ऐसा लगता है कि हमने इसका काम ख़राब कर लिया है, but in the long run नुकसान हमारा होता है। जी अब्बास, आप बताइए।
हमें किसी से जलना नहीं चाहिए और सब मिल के रहना चाहिए हम सबको।
मिल के रहना चाहिए, यस, पीसफुली रहना चाहिए। तो कितना मुश्किल है प्यार से रहना, आपस में अच्छे से रह सकते हैं हम, राइट? पीसफुली रहना चाहिए। जी ज़ैनब, आप बताइए।
कि जब हम हसद करते तो हम वही हम हसद हम लोग का अपना मौत का मुँह मौत मौत के
मुंह तक पहुंचा देती है। मौत के मुंह तक नहीं भी अगर हसद पहुंचा, ये तो खैर इस वज़ीर के साथ ऐसा हुआ, बट जब हम हसद करते हैं तो हम अपने ऊपर जुल्म करते हैं। क्यों पता है? हम खुद खुश नहीं रहते हैं, हमको अच्छा ही नहीं लगता है कुछ भी, क्योंकि वो इंसान खुश है, वो क्यों खुश है, उसकी खुशियाँ ख़राब होनी चाहिए। जी आप बताइए, इनको दीजिए माइक।
कि कभी जलन नहीं करनी चाहिए।
एग्जैक्टली, हम लोगों को कभी भी जलन से काम नहीं लेना चाहिए। अगर हमको कभी किसी के खिलाफ दिल में आ जाता है कि इनके पास सब अच्छा क्यों है, ज़ैनब के पास सब क्यों अच्छा है, मेरे पास क्यों नहीं है, तो फ़ौरन इस्तिग़फ़ार करना चाहिए, ज़ैनब के लिए दुआ करना चाहिए। हम तो ज़ैनब का एग्जाम्पल दे रहे हैं, बट आपको किसी से ऐसे you know उसकी राइटिंग बहुत अच्छी है, उसके ग्रेड्स बहुत अच्छे हैं, वो कपड़े बहुत अच्छे पहनती है, बहुत सारी चीज़ें होती है ना लोगों को जलने के लिए, मतलब any reason is enough, right? तो हमको फ़ौरन इस्तिग़फ़ार करना चाहिए और उस शख्स के लिए दुआ करना चाहिए, तो इससे हमारे दिल का हसद और बुग़्ज़ ख़त्म हो जाएगा। अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, आप लोग को पसंद आई?
Yes!
यानी अब आप लोग जलन और हसद से काम नहीं लेंगे, राइट?
वेरी गुड किड्स, हम यही तो चाहते हैं कि Just For Kids में जब बच्चे आए तो बहुत अच्छा मॉरल सीख के जाएं और अपनी लाइफ में उसे अप्लाई भी करें। ठीक है, हमारा सेगमेंट यहाँ ख़त्म होता है। देखते हैं Nishat Ghazala हमारे लिए कौन से इंटरेस्टिंग क्विज के क्वेश्चंस लाई हैं।
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर किड्स, आप सबका एक बार फिर इस्तकबाल है हमारे सेगमेंट Did You Know में। तो चलिए इस सेगमेंट का इस्तकबाल करते हैं स्टूडियो में मौजूद बच्चों के साथ। अस्सलाम वालेकुम किड्स।
वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम अस्सलाम। ओके, इमाम अली अलैहिस्सलाम said the best revenge is to improve your own self. हमें हमें अपने ऊपर काम करना है, हमें देखना है कि हमारा कहाँ फ्लॉ है, हम कहाँ पीछे हैं, हमें उसको सुधारना है, अपने अंदर इम्प्रूवमेंट करना। This is the best revenge within our own self. This is said by Imam Ali alayhi salam. Okay, so now with this very nice quotes, let's start with this segment. तो हमारा, जैसे कि आप जानते हो, ये क्विज राउंड है। ओके, इसमें हम क्वेश्चन एंड आंसर्स पूछेंगे जिसका आपको मुझे करेक्ट आंसर्स देना है। तो let's start with the Islamic question and answers first. Okay, आप मुझे बताओ टीम ए, सानिए ज़हरा हमारी कौन सी बीबी का लक़ब है? जी आप बताइए।
बीबी ज़ैनब।
वेरी गुड, लेकिन इट्स बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। Okay, now team, this question is for you all. आप मुझे बताओ, शाबान की थर्ड तारीख को हम कौन से इमाम की विलादत मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं? जी आप बताइए।
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत बनाते हैं हम।
वेरी गुड। ओके टीम, अब आप मुझे बताओ ए, माह शाबान की बेहतरीन अमाल जो हमें रिवायतों में मिलते हैं, मैं बहुत, मतलब वैसे तो अमाल बहुत सारे हैं, लेकिन एक बेहतरीन अमाल है एज बीना किड्स जो आप भी कर सकते हो। मैं आपकी एज के क्राइटेरिया को देख के उसके हिसाब से मैं बता रही हूँ कि माह शाबान के अमाल जो रिवायतों की रोशनी में हमें मिलते हैं, सबसे ईजी है, हर कोई कर सकता है वो। जी मेहदी आप बताइए।
सदका।
वेरी गुड, सदका देना। कि सदका देने के लिए हमें कोई एज नहीं है, कोई किसी भी तरह का क्राइटेरिया नहीं है, हर कोई सदका दे। और सदका भी ऐसा नहीं कि मॉनेटरी हो, बस पैसा ही देना है। कभी कभी किसी गमज़दा को देखे, किसी अपसेट इंसान को देखे, उसका हाल चाल पूछना भी एक तरह का सदका ही होता है। ठीक है, नॉलेज शेयर करना इज़ अ मोस्ट इम्पॉर्टेंट सदका, सवाब जारिया में वो आता है। मैंने आपसे कुछ पूछा, आपको बताया, आपके इल्म में इजाफा हुआ, अब आप किसी और से शेयर करो, भाई बहन फ्रेंड्स में, तो इल्म शेयर करना भी सदका जारिया में आता है। ठीक है, spread of knowledge. Okay, so now team, this question is for you all. आप मुझे बताओ, शबान व मौज़म में किस मुनाजात के पढ़ने की ताकीद की गई है?
शबानिया।
गुड, इट्स मुनाजात शबानिया, एक ये अमाल है जो हमको शबान में करना चाहिए, इट्स अ स्पेशलिटी। ठीक है टीम, इसके साथ हमारा Islamic question and answers round finished हुआ है। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा जी के राउंड। ठीक है, you all are going little slow, but you all are attentive. So now team, let's start with GK question answers. Okay, so now this is a again good question for you all.
Which part of the body continues to grow for your entire life? यानी कि जब तक हम हयात हैं ना, हमारा ये ऑर्गन्स, ये पार्ट ऑफ द बॉडी बढ़ते रहते हैं। जी आप बताइए Abbas.
Hair.
Okay, hair, nose, ears, these are the body parts which grows in the entire life of us. ठीक है, आप लोग स्कूल में मैथ्स वगैरह पढ़ते हो, अलजेब्रा, ज्योमेट्री, सबको सब्जेक्ट है ना ये? Now what is the measurement of a right angle? I am giving you options. It's 60 degree और it's 90 degree. Ji Ayan.
90 degree.
Very good, 90 degree. Okay, now again this is related to uh, maths. All right angles are square, true or false? This question is for team y'all. It's true or false? All right angles are square. Again logic. What is the shape of rectangle? What is the shape of square? What is the shape of circle? You all should know.
False.
Very good. It's false because rectangle itself is a shape and square itself is a shape. So all rectangles cannot be square. Okay. So now this is a question for team you all. You all tell me, how many muscles are there in the human body? I'll repeat once again. It's how many muscles are there in a human body? I am giving you an option, 600 or 207. जी आप बताइए।
207.
No, that's incorrect. और if I, मैं अगर आपको बोलूँगी ट्राई करो तो second answer I am you all know that's true, that is 600. और जो 207 आपने कहा है ना, from 206 to 213, that's a bone. Human body में जो बोन्स होती है वो है वो, लेकिन हमारी बॉडी में जो मसल्स होती है दैट इज 600। ठीक है, आप लोगों को कुछ नया सीखने मिला, इल्म में इजाफा हुआ, अच्छा लगा, थैंक यू। ओके, तो इसी के साथ हमारा क्विज राउंड व्यूअर्स हुआ कंप्लीट। मुझे दीजिए इजाज़त, बढ़ते हैं हमारे प्रोग्राम के लास्ट सेगमेंट Amazing Facts की तरफ।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम बच्चों,
वालेकुम अस्सलाम।
Welcome to the segment Amazing Facts. तो रेडी है आप आज के Amazing Facts जानने के लिए? पिछले हफ्ते हमने बात की थी गैलेक्सीज के बारे में, तब आपने सोलर सिस्टम का भी नाम लिया था। तो इस हफ्ते हम बात करेंगे सोलार सिस्टम के बारे में। तो अब आप मुझे बताइए कि आप क्या जानते हैं सोलार सिस्टम के बारे में। स्टार्ट करते हैं रिदा से। रिदा, सोलार सिस्टम के बारे में आप क्या जानती हैं?
नहीं जानती है कुछ? ओके, कोई बात नहीं। अभी जब आप ध्यान से हमारे आज के एपिसोड के में सब चीज़ें आप सुनिएगा, ओके, तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेगी। अब्बास, आप बताइए सोलर सिस्टम के बारे में।
सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स होते हैं, स्टार्स होते हैं।
बिल्कुल सही, सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स होते हैं, स्टार्स होते हैं, उनके मून्स होते हैं। अयान, आप बताइए।
There are planets and uh, moon, stars, all varieties, materials are there.
Very nice. Mehdi, आप बताइए सोलर सिस्टम के बारे में।
सोलर सिस्टम में सन, मून और प्लैनेट्स होते हैं और एस्ट्रोनॉट्स वो सब और स्टार्स।
सन, मून, स्टार्स होते हैं, बट एस्ट्रोनॉट्स नहीं होते। एस्ट्रोनॉट्स किसे कहते हैं? जो स्पेस में जाता है उसे एस्ट्रोनॉट कहते हैं, है ना? ज़ैनब, आप बताइए सोलर सिस्टम के बारे में आप क्या जानती हैं?
सोलर सिस्टम में है planet, earth, sun, moon, stars, rock और बहुत सारी चीज़ें।
वेरी नाइस। सारा, आप क्या जानती हैं सोलर सिस्टम के बारे में?
वहाँ पर बहुत सारे स्टार्स, मून्स और प्लैनेट्स अलग अलग होते हैं।
बिल्कुल सही। आप लोग ने सबने मुझे बताया कि सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स है, मून है, स्टार्स है, जो कि बिल्कुल सही है। अब आप मुझे कोई बता सकता है कि सोलर सिस्टम कौन सी गैलेक्सी का पार्ट है? चलिए मैं ही बताती हूँ आपको। सोलर सिस्टम हमारी गैलेक्सी मिल्की वे का एक पार्ट है। सोलर सिस्टम में एक सन है जिसके आसपास प्लैनेट्स रिवॉल्व कर रहे हैं। हमारे पास एट मेजर प्लैनेट्स हैं। प्लैनेट के इन ऑर्डर है, ओके, जो सन से सबसे नज़दीक है उस ऑर्डर में आपको मैं प्लैनेट्स के नाम बता रही हूँ, जो है Mercury, Venus, Earth, Mars, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. Pluto क्योंकि बहुत छोटा प्लैनेट है तो अभी उसे गिनती से हटा दिया गया है फ़िलहाल। सो इट इज़ लाइक हमारा सन है और एट प्लैनेट्स हैं। सन जो है वो हमारा मेन सोर्स ऑफ लाइट है for all the planets, okay. अब हम बात करेंगे एक एक प्लैनेट्स की। मर्क्यूरी, मर्क्यूरी जो प्लैनेट है वो सन के सबसे ज़्यादा नज़दीक है और इसलिए जो मर्क्यूरी में एक साल सिर्फ 88 डेज में कंप्लीट हो जाता है। जैसे कि हमारा एक साल कितने दिन में कंप्लीट होता है? 365 डेज। और मर्क्यूरी का एक साल कितने दिन में ख़त्म होता है? 88 days. And it is very closest to the sun. और मर्क्यूरी जो है वो हमेशा हम अपनी नेकेड आइज से भी देख सकते हैं रात के टाइम पे, अगर हम कोई टेलीस्कोप से देखना चाहें या फिर ऐसे मोबाइल में ऐप्स अवेलेबल है जिसके थ्रू आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मर्क्यूरी कहाँ है, और आप वहाँ जाके अगर उसको देखेंगे तो आपको आपकी नेकेड आइज से वो एक छोटे से स्टार जैसा दिखेगा, बट जब टेलीस्कोप से देखेंगे तो आपको प्रॉपरली वो मर्क्यूरी दिख सकता है।
Next is planet Venus. Venus सबसे हॉट प्लैनेट है और ऐसा इसलिए क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये हीट को अपने अंदर ट्रैप करता है और इस वजह से वीनस हॉटेस्ट प्लैनेट है हमारे सोलार सिस्टम का। Next is our favourite planet, I am sure आप सबका फेवरेट होगा, वो है अर्थ। अर्थ एक ऐसा प्लैनेट है जिसके climatic conditions, landforms, water bodies, everything favourable है फॉर ह्यूमन बींग्स। यानी सिर्फ अर्थ ही एक ऐसा प्लैनेट है जिसके अंदर हर चीज़ पाई जाती है जहाँ पे एक ह्यूमन सर्वाइव कर सकता है। मून अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट है। Okay, next is planet Mars. Mars को रेड प्लैनेट भी कहा जाता है क्योंकि वो देखने में बहुत रेड कलर का है, इसीलिए उसे रेड प्लैनेट कहते हैं। Next is planet Jupiter. Jupiter हमारे सोलार सिस्टम का सबसे बड़ा प्लैनेट है। जुपिटर पर एक दिन सिर्फ नाइन आवर्स फिफ्टी फाइव मिनट्स का होता है। हमारा एक दिन कितने आवर्स का है? ट्वेंटी फोर आवर्स। बट जुपिटर पर एक दिन सिर्फ नाइन आवर्स फिफ्टी फाइव मिनट्स का होता है। Next is planet Saturn. Saturn के पास ऑलमोस्ट वन फिफ्टी फ्रोजन मून्स है। ओके, हमारे पास कितना मून है? एक। और सैटर्न के पास साथ ही साथ एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा रिंग है जो डस्ट और आइस से बना हुआ है। ओके, सैटर्न एक प्लैनेट है जिसके आजू बाजू वो एक रिंग दिखाई देता है। Next is planet Uranus. Uranus is a very very cold planet. Uranus पे टेम्परेचर होता है minus two hundred and twenty four degrees, which is very very cold. Uranus takes about 84 Earth years to complete one revolution around the sun. 84 Earth years यानी अर्थ में जो एक साल कंप्लीट होगा वैसा 84 साल जब कंप्लीट होगा तब यूरेनस का एक रेवोल्यूशन कंप्लीट होगा अराउंड द सन। इसके बाद है हमारा लास्ट प्लैनेट जो है Neptune. Neptune takes around 165 years to complete one revolution around the sun. Okay, Neptune को आइस जायंट भी कहा जाता है क्योंकि वो भी एक कोल्ड प्लैनेट है और उसके पास कितने मून्स है? 14 मून्स है। ओके, नेपट्यून के पास 14 मून्स है। तो ये हो गई थोड़ी सी इंफॉर्मेशन हमारे सोलर सिस्टम के बारे में और एक एक प्लैनेट के बारे में। अब मैं चाहती हूँ कि आप जिसको और ज़्यादा इंटरेस्ट है वो और नॉलेज हासिल करे और बुक्स रीड करे इंटरनेट के थ्रू या फिर बुक्स के थ्रू और नॉलेज हासिल करे इन प्लैनेट्स के बारे में और सोलर सिस्टम के बारे में। तो नाजरीन, हमें उम्मीद है कि आप और नॉलेज हासिल करेंगे सोलर सिस्टम के बारे में और, और Amazing Facts खुद से जानने की भी कोशिश करेंगे। इसी के साथ टीम Just For Kids को दीजिए इजाज़त। हम आपसे मिलेंगे अगले हफ्ते। खुदा हाफिज़।